खाली पेट निकल जाते हैं बहुत से लोग काम पर, क्योंकि जिम्मेदारियां भूख मार देती है। एक सपने के टूटकर चकनाचूर हो जाने के बाद दूसरा सपना देखने के हौसले को जिंदगी कहते हैं। दर्द कोई बर्फ नहीं जो वक्त के साथ पिघल जाए, दर्द लोहे का टुकड़ा है जो हड्डियों के साथ गलता है। घमंड की बीमारी शराब जैसी है साहब, खुद को छोड़कर सबको पता चलता है कि इसको चढ़ गई है। मन खुश है तो एक बूंद भी बरसात है, दुखी मन के आगे समंदर की भी क्या औकात है। कोई भी चीज अपने कमाए पैसों से खरीदो, शौक अपने आप कम हो जाएंगे। स्वीकार करने की हिम्मत और सुधार करने की नीयत हो तो इंसान बहुत कुछ कर सकता है। जब पैसे आते हैं तो इज्जत भी आती है, लेकिन याद रखना वो इज्जत पैसे की है, तुम्हारी नहीं। घमंड करके किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए, क्योंकि समय घमंड भी तोड़ देता है और बातें करने लायक भी नहीं छोड़ता। एक सुखी जीवन के लिए अच्छे घर का होना जरूरी नहीं, घर का माहौल अच्छा होना जरूरी है। गुस्से करने के बदले रो लेना अच्छा है, क्योंकि गुस्सा दूसरों को तकलीफ देता है, जबकि आंसू चुपचाप आत्मा में से बहकर हृदय को स्वच्छ करते हैं। बुरे हालात जब घेर लेते हैं तो याद रखना दोस्तों, अपने भी नजरें फेर लेते हैं। हर सुबह इस यकीन के साथ उठो कि मेरा आज का दिन मेरे कल से बेहतर होगा। फूल कितना भी सुंदर हो, तारीफ खुशबू से होती है। इंसान कितना भी बड़ा हो, कद्र उसके गुणों से होती है। एक कलाकार से दिल के दरवाजे की तस्वीर बनाने के लिए कहा गया। उसने बहुत सुंदर दिल की तस्वीर बनाई और उसमें एक छोटा सा खूबसूरत दरवाजा लगाया, मगर उसमें हैंडल नहीं था। किसी ने पूछा, भाई इसमें हैंडल क्यों नहीं लगाया? कलाकार ने बहुत खूबसूरत और दिल छू लेने वाला जवाब दिया कि दिल के दरवाजे अंदर से खुलते हैं, बाहर से नहीं। तीन चीजें कभी वापस नहीं आती, बोले हुए अल्फाज, गुजरा हुआ वक्त और टूटा हुआ भरोसा। रिश्ते कभी भी कुदरती मौत नहीं मरते, हम इंसान ही उसे मार देते हैं, नफरत से, नजरअंदाजी से और कभी गलतफहमी से। दर्द एक संकेत है कि आप जिंदा हो, समस्या एक संकेत है कि आप मजबूत हो, प्रार्थना एक संकेत है कि आप अकेले नहीं हो। फलदार वृक्ष और गुणवान मनुष्य ही झुकते हैं, सूखी लकड़ी और मूर्ख मनुष्य कभी नहीं झुकते। निगाहों से भी चोट लगती है जनाब, जब कोई देख कर भी अनदेखा कर देता है। मेहनत करने वाले कभी भूखे नहीं मरते, बुरी नीयत वालों के कभी पेट नहीं भरते। जीवन में ऊंचा उठते समय लोगों से अच्छा व्यवहार करें, क्योंकि कभी आप नीचे आएं तो सामना इन्हीं लोगों से होगा। अहंकार में डूबे इंसान को ना तो खुद की गलतियां दिखाई देती है और ना ही दूसरों की अच्छी बात। भरोसा कांच की तरह होता है, एक बार टूट जाए तो कितना भी जोड़ लो, चेहरा अलग अलग ही दिखाई देता है।
बड़े बुजुर्ग कहते हैं, गरीब व्यक्ति की हाय और दोगले व्यक्ति की राय कभी नहीं लेनी चाहिए। भरोसा उसी पर करो जो तुम्हारी तीन बात समझ सके। मुस्कुराहट के पीछे का दर्द, गुस्से के पीछे का प्यार, चुप रहने के पीछे की वजह। औलाद का ना होना इंसान के लिए एक दुख है, औलाद होकर कामयाब ना होना उससे बड़ा दुख है। औलाद का कामयाब होने के बाद बर्बाद होना सबसे बड़ा दुख है। जिन्हें संतान सुख प्राप्त हुआ वह भाग्यशाली हैं, लेकिन जिन्हें संतान से सुख प्राप्त हुआ वे सौभाग्यशाली हैं। तो एक बार प्रेम से बोलिए जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे।